Hi guys, welcome back to Pepcoding. फिर आज एक नई series स्टार्ट करने वाले हैं हम, जिसके अंदर पढ़ेंगे solidity के बारे में सब कुछ, ठीक है। सब कुछ कवर करा जाएगा आपको। Solidity एक programming लैंग्वेज है जिसकी मदद से हम आपको सिखाएंगे किस तरह स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट एंड dapps बनाए जाते हैं, डिप्लॉय करे जाते हैं Ethereum पे, ठीक है। ये सारी चीज़ें कवर होने वाली हैं आपकी इस series के अंदर, ठीक है। यहाँ आपको सब कुछ सिखाया जाएगा Solidity का ए टू जी, ठीक है यार। और भी लैंग्वेजेस होती हैं जिनकी मदद से आप स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट dapps बना सकते हैं, लेकिन यार बेस्ट लैंग्वेज है ये, जो कि बनी ही इसलिए है, ठीक है, जो बनी ही इसलिए है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट और dapps बनाने के लिए, ठीक है। आप पाइथन, जावा, जावा स्क्रिप्ट और सी प्लस प्लस इन सब का यूज़ करके बना सकते हैं, लेकिन जो बात इसमें है ना लैंग्वेज में, वो बाकी लैंग्वेज में बात नहीं है, ठीक है। एंड मैं आपको बताता हूँ कि मैंने ना इससे पहले काफ़ी लैंग्वेज कर रखी हैं, सी, सी प्लस प्लस, पाइथन, ठीक है, and Java, JavaScript, TypeScript and Golang, ठीक है। मैंने पता नहीं कितनी लैंग्वेज कर रखी है इससे पहले, लेकिन यार जो बात ना इस लैंग्वेज के अंदर है, जितनी पावरफुल ये लैंग्वेज है ना यार, उतनी पावरफुल मेरे को उतना पोटेंशियल किसी और लैंग्वेज में लगा नहीं, ठीक है। फिर आने वाले टाइम में ना ये लैंग्वेज, जिस तरह पाइथन ने क्या दिखाया हमें, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ दिखाई है ना, इस तरह यार ये लैंग्वेज भी ना इतनी ऊपर जाने वाली है आने वाले टाइम में। तो यार ये लैंग्वेज यार सीखना मस्ट है सबके लिए, और यार यही कराया जाएगा आपको इस कोर्स में, सारी लैंग्वेज को अच्छी तरह समझाया जाएगा, ठीक है। यार ये जो लैंग्वेज थी ना, ये प्रपोज किया गया था, इसके बारे में आइडिया प्रपोज किया गया था 2014 के अंदर, ठीक है, 2014 अगस्त में, ठीक है, अगस्त देन जुलाई के अराउंड, ठीक है। और यार ये लैंग्वेज आई थी 2015 में इन अगस्त, 2015 इन अगस्त में इसका फर्स्ट वर्जन आया था, ठीक है। हम क्या करने वाले हैं, इसका latest version करेंगे। latest version क्या है, हम यहाँ पे आपको latest version में हर चीज़ सिखाएंगे। latest version है 0.8.0, ठीक है। ये आया था 2020 में दिसंबर 16, ठीक है। इस तारीख को यार ये वर्जन आया था। इसी वर्जन के अंदर कुछ कुछ इंप्रूवमेंट्स हुई हैं, तो अभी जो लेटेस्ट चल रहा है वो चल रहा है 0.8.11, ठीक है। आपको कवर कराया जाएगा पूरा 0.8 से लेके 0.11 के बीच में आप कुछ भी कर सकते हैं, यानी कि पूरा पूरा एट्थ वर्जन आपको कवर कराया जाएगा। ये वर्जन को आए हुए ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ यार, ये आया है अभी दिसंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, बिल्कुल जस्ट अभी आया यार, काफ़ी काफ़ी न्यू है ये, मतलब पूरा वर्जन कुछ ही इंप्रूवमेंट हुई है, ठीक है। ऐसा नहीं कि अनदर वर्जन है। इससे पहले यार कैसे होता था, सबसे पहले आता है 0.1, फिर आता है 0.1.2, इस तरह वर्जन अपग्रेड होते रहते हैं। मैं आपको दोबारा सिखा देता हूँ, 0.1.0, फिर 0.1.2, 0.1.3, फिर आता है 0.2, फिर आता है 0.3, फिर इनमें भी कुछ कुछ इंप्रूवमेंट होती रहती है। इस तरह से आता है हमारे पास 0.8, जो कि सबसे लेटेस्ट चल रहा है। हम आपको लेटेस्ट वर्जन में ही हर चीज़ सिखाने वाले हैं यहाँ पे यार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मैं आपको यहाँ पे मैं नीचे लेके चलता हूँ और यहाँ पे मैंने आपके लिए कुछ चीज़ें लिख रखी हैं, इन्हें समझाता हूँ, ठीक है। ओके, तो यार ये मैंने आपके लिए लिखी है सारी सारी इंट्रोडक्शन थ्योरी Solidity के बारे में, ठीक है। ये जाने से पहले एक दो बातें और बता देता हूँ मैं आपको। अगर आप सही में blockchain developer बनना चाहते हैं, पब्लिक या प्राइवेट कोई भी फर्क नहीं पड़ता, तो यार आपके लिए ना जो इससे पहले हमने series कवर करी है Solidity से पहले कुछ series हमने कवर करी है blockchain के अंदर, यार वो आपके लिए पढ़नी ज़रूरी है, जिसके अंदर क्या क्या है। फर्स्ट है blockchain, second one is bitcoin.
third one is Ethereum, fourth one is blockchain implementation, ठीक है। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप ये पढ़ के आएँ, उसके बाद ही solidity पे कूदें, ठीक है, वरना यार ये वाली बात आपको समझ में नहीं आएगी जो मैंने आपको कही थी कि यार कितनी पावरफुल लैंग्वेज है ये। आप इस बात को अगर फील करना चाहते हैं, अगर आप हर चीज़ को समझना चाहते हैं इन डेप्थ, कुछ एब्स्ट्रैक्शन लेके नहीं चलना चाहते हैं, तो यार मैं आपको कहूँगा कि यार पहले वो वाले टॉपिक्स करके आइए और फिर इस पर कूदिए कि एकदम डायरेक्ट इस टॉपिक पे कूदना मैं कहूँगा कि यार रिकमेंड नहीं करता इस चीज़ को मैं, ठीक है। एंड अगर आप लोग ये टॉपिक ऑलरेडी कर के आए हैं तो यार मैं कहूँगा कि आपको इस टॉपिक में solidity के अंदर आपको हर चीज़ समझ में आने वाली है, इस series के अंदर आप हर चीज़ समझेंगे, ठीक है। चलिए यार शुरू करते हैं बिना किसी देरी के, अब आगे बात करते हैं। चलिए यार मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, Solidity is an object oriented, या आप बोल सकते हैं contract-oriented language है ये। कैसी लैंग्वेज है? ऑब्जेक्ट-oriented या contract-oriented language है, ठीक है। सेकंड पॉइंट मैंने क्या लिखा है, it's an high level language, ठीक है। ये हाई लेवल मतलब ह्यूमंस के ज़्यादा करीब है, ठीक है, यानी क्लोज टू इंग्लिश है ये, ठीक है, इंग्लिश टाइप लैंग्वेज है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मशीन लैंग्वेज है, यानी जीरो वन के जीरो वन से काफ़ी दूर है, ठीक है। ये हाई लेवल लैंग्वेज है एक, दूसरा पॉइंट ये हो गया, ठीक है। मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, फॉर इंप्लीमेंटिंग smart contract है dApps. ये क्यों आई थी लैंग्वेज, ये आई ही क्यों है 2015 में जब इतनी नई लैंग्वेज है ये, इसका कुछ काम भी होना चाहिए तभी तो इतनी ज़्यादा यूज़ हो रही है। मतलब 2015 में आने के बाद भी ये इतनी बूम पे है, ठीक है, अभी भी सबसे बेस्ट लैंग्वेज है ये। किस चीज़ के लिए? स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट या dApps बनाने के लिए, ठीक है। तो ये इसीलिए आई थी और इसीलिए आ रही बेस्ट है, ठीक है, ठीक है। ये बनी ही इस चीज़ के लिए, इसीलिए तो पाइथन, जावास्क्रिप्ट, सी प्लस प्लस, इन सबको हम कम प्रेफरेंस देते हैं इसके ऊपर, क्योंकि यार इस, इस लैंग्वेज का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस कहाँ देखा जाता है? स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ही देखा जाता है, dApps के अंदर ही देखा जाता है, ठीक है। चलिए फिर मैंने आपके लिए क्या लिखा है, मैंने लिखा है smart contract are the program which governs the behaviour of account within the Ethereum state. Smart contract क्या है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट क्या है ये आप ऑलरेडी जानते हो, थोड़ा और बता देता हूँ, ठीक है। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट क्या है, लेट्स से एक पीस ऑफ कोड है जो कि कहाँ पे डिप्लॉय होता है, Ethereum पे, जो कि रखा रहता है Ethereum पे, ठीक है। ये क्या कहता है कि इसके अंदर जो भी अकाउंट्स होते हैं, जितने भी अकाउंट होते हैं, इस अकाउंट्स मतलब Ethereum अकाउंट, ठीक है, Ethereum अकाउंट जो होते हैं उनके अकाउंट का बिहेवियर गवर्न करता है ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट। कैसे करता है, चलो मैं एग्जांपल समझाता हूँ इस बात को, क्लीन करते हैं, एग्जांपल समझाता हूँ इस बात को, ठीक है। तो लेट्स से एक शॉपकीपर है, ठीक है, और एक डिलीवरी मैन है, डिलीवरी मैन <laughs> डी एम नहीं डिलीवरी मैन, ठीक है। इन साहब की दुकान है वेजिटेबल्स की, यानी सब्जी की दुकान है, और ये सब्जी डिलीवर करते हैं, ठीक है, सिंपल बात। इन दोनों के बीच में ना एक करार हो रखा है, एक कॉन्ट्रैक्ट हो रखा है। कॉन्ट्रैक्ट क्या है, करार क्या है? शॉपकीपर कहता है डिलीवरी मैन से कि अगर जिस ट्रक के अंदर, जिस ट्रक के अंदर वेजिटेबल्स आ रही हैं, ठीक है, शॉपकीपर ने कहा है कि अगर इस ट्रक का टेम्परेचर ट्वेंटी डिग्री से कम रहता है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, आपको पे करूंगा वेजिटेबल्स के लिए, ठीक है, जो आप वेजिटेबल्स डिलीवर कर रहे हो मुझे, वरना मैं आपको पे नहीं करूंगा। डिलीवरी मैन कहता है ठीक है, क्योंकि ट्वेंटी से ऊपर जाके टेम्परेचर अगर ट्वेंटी से ऊपर जाएगा तो वेजिटेबल्स खराब हो जाएंगी, तो ना इसका नुकसान होगा ना इसका नुकसान होना चाहिए, ठीक है। तो जैसी अगर ये वेजिटेबल सही तरीके से डिलीवर करता है तो यार इसको पे होना चाहिए डिलीवरी मैन को, अगर सही तरीके से नहीं करता है तो ये साहब कोई पेमेंट करेंगे नहीं, ठीक है, ये अपना नुकसान नहीं करेंगे। दोनों के बीच में करार हुआ, ठीक है, दोनों बात डन हो गई। पर प्रॉब्लम कब आती है, जब दोनों में से कोई भी एक अपनी तरफ की बात रखेगा नहीं, अपनी तरफ की बात मानेगा नहीं। इसने कहा था कि जी, शॉपकीपर ने कहा था शॉपकीपर ने कहा था कि मैं पैसे पे कर दूंगा जैसे ही टेम्परेचर इतने से कम होगा मेरे पास वेजिटेबल्स आ जाएंगी। डिलीवरी मैन ने कहा है कि ठीक है जी, इतने से कम टेम्परेचर रहेगा, मैं इस बात का ध्यान रखूंगा। अगर ये अपनी बात का ध्यान नहीं रखता है, ये अपनी बात का ध्यान नहीं रखता है, तो यार ये पे नहीं करेगा इसका काम होने के बाद भी। अगर ये साहब टेम्परेचर सही नहीं रखेंगे तो खराब सब्जी जाएगी इनके पास, ठीक है। तो नुकसान एक बंदे का होगा अगर कोई भी अपनी तरफ की बात रखता नहीं है। तो ना ट्रस्ट का इशू आता है, ट्रस्ट का इशू रिजॉल्व होता है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से। तो यार एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनेगा, एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनेगा इन दोनों के बीच में, शॉपकीपर और डिलीवरी मैन के बीच के में एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। उस स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में क्या होगा, अंदर कोड क्या होगा यार वो हम आगे चल के देखेंगे। Solidity का यूज़ करके कोड लिखा जाएगा, ठीक है। एक ना ट्रक के अंदर आईओटी डिवाइस फिट करी जाएगी, आईओटी डिवाइस फिट करी जाएगी, ठीक है। हाई लेवल पर बता रहा हूँ तुम्हें, ठीक है, हाई लेवल पर चीज़ समझा रहा हूँ अभी, ठीक है, इतना डेप्थ में नहीं घुस रहे हैं, आगे चल के डेप्थ में घुसेंगे। तो यहाँ क्या होगा ना, वो टेम्परेचर मेजर करेगी, टेम्परेचर मेजर करेगी, ठीक है। कभी भी टेम्परेचर उस सर्टेन डिग्री से जो भी सेट करी, जैसे ट्वेंटी फाइव या फिर ट्वेंटी डिग्री कुछ भी सेट कर रखा है शॉपकीपर ने, ठीक है, कि जी ये जो वेजिटेबल्स हैं इतने डिग्री टेम्परेचर पर सही रहती हैं, ठीक है। उस टेम्परेचर से ऊपर अगर जाता है, उस टेम्परेचर से ऊपर अगर यहाँ पे टेम्परेचर जाता है तो वेजिटेबल्स खराब हो गई, तो पेमेंट नहीं होनी चाहिए। तो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट क्या करेगा कि इस पर्सन का यानी शॉपकीपर के जो अकाउंट पैसे हैं उसे डिडक्ट नहीं करेगा, यानी कि जो क्या करना पड़ेगा स्टार्टिंग इनिशियली क्या होगा, शॉपकीपर ने कुछ अमाउंट ना इस कॉन्ट्रैक्ट में डाल रखा होगा, ठीक है। ये जो अमाउंट डाल रखा होगा ना शॉपकीपर ने, किस चीज़ का अमाउंट होगा, इन वेजिटेबल्स का अमाउंट होगा जो ट्रक के अंदर आ रहे हैं। जैसे ही टेम्परेचर ऊपर जाएगा सर्टेन डिग्री से तो ये पैसे वापस कर देगा शॉपकीपर को, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट वापस कर देगा, ठीक है। वरना वरना क्या होगा, अगर भाई इसने अपना काम सही से किया है, अपना काम सही से कर दिया, डिलीवरी मैन ने सब्जी पहुंचा दी है बिल्कुल एकदम ताज़ा ताज़ा, तो ये क्या करता है यार, ये ना अकाउंट्स में से पैसे जो इसने अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में डाल रखे हैं शॉपकीपर ने, इसको डाल देगा डिलीवरी मैन के अकाउंट में, ठीक है, Ethereum अकाउंट में, समझ रहे हो। तो यार यहाँ पे इस बात को कहने का अर्थ ये था, जो आपको यहाँ पे बात लिखी थी, governs the behaviour of account within the Ethereum state, ठीक है। ये बात अब आप अच्छे समझ गए होंगे किस तरह ये गवर्न्स करता है, गवर्न करता है अकाउंट्स को जो कि कॉन्ट्रैक्ट के अंदर होते हैं, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने यहाँ लिखा है Solidity was influenced by C plus plus, Python and JavaScript, ठीक है। इन तीन लैंग्वेज से स्क्रिप्ट क्या है, बनी है। ये Solidity जो लैंग्वेज है ना, इनसे इन्फ्लुएंस्ड होकर बनी है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। चलिए आगे देखते हैं। आगे मैंने क्या लिखा है, मैंने लिखा है and is design to target Ethereum virtual machine, ठीक है, we already have covered that, तो Ethereum वर्चुअल मशीन के बारे में यहाँ डिस्कशन होगा नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, Solidity is an static type. Static type का अर्थ क्या हुआ कि जो लैंग्वेज है ना Solidity, ये कैसी लैंग्वेज है, स्टैटिक टाइप की लैंग्वेज है। स्टैटिक टाइप लैंग्वेज कैसी होती है, जैसे सी प्लस प्लस होती है, इससे कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, जिस तरह की मैं बताता हूँ आपको। कुछ प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर हमें कोई वेरिएबल बनाना है Solidity के अंदर, ठीक है, मुझे डिक्लेरेशन टाइम पे ही उसका डेटा टाइप बताना होगा, ठीक है, मुझे डिक्लेरेशन टाइम पे ही उसका डेटा टाइप बताना होगा। तो यार इस टाइप और इस तरह की कुछ और प्रॉपर्टीज भी होती हैं। तो यार इन सब प्रॉपर्टीज को फॉलो करने वाली लैंग्वेज होती हैं स्टैटिक टाइप, जो कि है सी प्लस प्लस। पाइथन और जावास्क्रिप्ट में हमें क्या करना पड़ता है, वेरिएबल की डेटा टाइप बताने की नीड नहीं पड़ती डिक्लेरेशन टाइम पे, लेकिन सी प्लस में पड़ता है और Solidity में भी पड़ता है, ठीक है। तो ये बात भी जाननी जरूरी है आपके लिए।
आगे बढ़ते हैं। मैंने क्या लिखा है यहाँ पे कि करता है सपोर्ट इनहेरिटेंस को। इनहेरिटेंस क्या है? इनहेरिटेंस एक ऊप्स का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। किसी ने यार इससे पहले कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज करी है, ऊप्स के कॉन्सेप्ट पक्के तरह से जानता होगा। तो यार ये solidity कर रहा है, क्या करती है, इनहेरिटेंस को भी सपोर्ट करती है। जब हम एडवांस solidity पढ़ेंगे तो उसके अंदर मैं आपको इनहेरिटेंस भी अच्छे से पढ़ाऊंगा, ठीक है, ये अच्छे से कवर किया जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा एग्जांपल देता हूँ। लेट से मेरे पास दो कॉन्ट्रैक्ट हैं, दो कॉन्ट्रैक्ट हैं ए एंड बी। बी चाहता है ए की ना कुछ प्रॉपर्टी इनहेरिट करना चाहता, चाहता है, ठीक है। इसके पास जो कुछ प्रॉपर्टी है, जैसे स्टेट वेरिएबल कुछ होते हैं, ठीक है, अभी आपको समझ में नहीं आएगा, कोई बात नहीं, आने वाले टाइम में हर चीज़ समझ आएगी। कुछ फंक्शन है, ठीक है, इनको इनहेरिट करना चाहता है, इनको भी ये बी चाहता है कि मेरे पास भी सारे प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हम करने के लिए, इनहेरिट करने के लिए सिंपल हमें क्या लिखना पड़ता है, contract B is A. Simple इस लाइन से क्या होता है, सिर्फ इस लाइन से क्या होता है, ए की सारी प्रॉपर्टी बी के अंदर आ जाती है, इनहेरिट कर पाता है, बी चाइल्ड बन जाता है ए का, ठीक है। ये सारी बातें आगे चल के एकदम डिटेल्स में हम एक्सप्लेन करेंगे आपको, एकदम डिटेल में समझाएंगे, ठीक है। अभी हम आगे बढ़ते हैं। मैंने क्या लिखा है, libraries and complex user defined type among these feature, ठीक है। कुछ और फीचर्स होते हैं इसके पास, कुछ बिल्ट इन लाइब्रेरीज होती हैं, वो भी होती हैं इसके पास solidity के अंदर, ठीक है। कुछ बिल्ट इन लाइब्रेरीज होती हैं, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और क्या होता है, मैंने यहाँ पे लिखा है and complex user defined types. Complex user defined type क्या होते हैं, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर के बारे में आगे पढ़ेंगे, इनम, ठीक है। ये इन सबको भी सपोर्ट करता है solidity. यार ये सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी, यहाँ पे सिर्फ आपको ओवरव्यू दिया जा रहा है solidity का, ठीक है। इतनी खतरनाक लैंग्वेज है, कितनी मतलब यार इतनी बढ़िया लैंग्वेज है ना यार, मैं काफ़ी एक्साइट हो रहा हूँ आपको बताते हुए इस लैंग्वेज के बारे में बातें, ठीक है। चलिए इसके यार कुछ एग्जांपल देते हैं। With Solidity you can create, कुछ स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कैसे बना सकते हैं हम, कुछ एग्जांपल दे रहा हूँ मैं आपको। यार ये कुछ ही एग्जांपल है यहाँ पे, हम आपके लिए ना एक से एक, एक से एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बना के दिखाएंगे आपको, एक से एक dapps बना के दिखाएंगे, ठीक है। यार वहाँ तो आपका मतलब एकदम मज़ा आ जाएगा आपको वहाँ पे, ठीक है। चलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, मैंने यहाँ पे लिखा है कि स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कैसे कैसे बना सकते हैं, जैसे वोटिंग टाइप के, ठीक है। लेट से जो यार किसी भी कंट्री में इलेक्शन होते हैं, ठीक है, तो यार वहाँ पे क्या होता है, जनरली जो अपोजिशन होती है हारने वाली, वो क्या बात कहती है कि ईवीएम हैक हो गए थे, या फिर वोटिंग में कुछ घपलेबाजी हुई है, या फिर बूथ कैप्चर हुए हैं वगैरह वगैरह वाली बातें करती हैं, ठीक है। हर अपोजिशन पार्टी इस तरह की बात करती है। तो यार हम भी ना कंफ्यूज रहते हैं, हम भी कंफ्यूज रहते हैं कि ऐसा कुछ हुआ भी या नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस बात को हम, इस इशू को हम रिजॉल्व कर सकते हैं, जहाँ ट्रस्ट का इशू है, यहाँ ट्रस्ट का इशू है, ठीक है, हमें यकीन नहीं हो पाता किसी एक की बात पे, ठीक है। तो यार हम इसको भी रिजॉल्व कर सकते हैं एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बना के, बढ़िया से एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बना के वहाँ पे वोटिंग करा के, क्योंकि यार क्या होगा, Ethereum पे होगा ये, Ethereum पे होगा तो सिक्योर होगा ये, ठीक है, Ethereum पे डिप्लॉय होगा, सिक्योर होगा वहाँ पे, ठीक है। वहाँ हम चेक कर सकते हैं वोटिंग कराने के बाद कि फाइनल एक्चुअल रिजल्ट क्या है, ठीक है, बिना किसी घपलेबाजी के, ठीक है। तो ये बहुत बेस्ट एप्लीकेशन है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की, ठीक है, जो कि हम बनाएंगे solidity का यूज़ करके। दूसरा है क्राउड फंडिंग। आपको भी पता है क्राउड फंडिंग के बारे में। क्राउड फंडिंग क्या होता है कि ना किसी कॉज के लिए ना पब्लिक से, जनरल पब्लिक से कुछ अमाउंट मांगा जाता है, ठीक है यार, इस कॉज के लिए तो लोग डोनेट भी करते हैं, ठीक है। लेकिन मोस्ट ऑफ द केस में क्या होता है, मोस्ट ऑफ, एक मिनट इसे ऊपर कर लेता हूँ, ऐसे रेज करता हूँ। मोस्ट ऑफ द केस में क्या होता है यार, हमें पता नहीं होता कि जो हमने पैसे जमा करे हैं, हमने जो पैसे यार डोनेट करे हैं, ये क्या एक्चुअल कॉज के लिए यूज़ हुए भी हैं या नहीं हुए हैं, ठीक है, हमें पता नहीं रहता इस बारे में, ठीक है। या फिर कोई सपोज एनजीओज होती हैं, एनजीओ ने क्या किया, क्राउड फंडिंग से ना कुछ पैसे जुटाए हैं किसी नोबल कॉज के लिए, पर यार हमें पता नहीं है कि वो एनजीओ एक्चुअल में यूज़ कर पा रही है, उस, उस काम के लिए यूज़ कर भी रही है उस पैसे को जो हमने डोनेट किया या नहीं। तो यार इसमें क्या होगा, इसमें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का बहुत बेहतरीन यूज़ है। तो यार थोड़ा सा ना बता देता हूँ मैं इसके बारे में, काफ़ी काफ़ी बेहतरीन चीज़ होगी। देखो एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनेगा, ठीक है, इसके अंदर लोग क्या कर रहे हैं, लोग ना कुछ अमाउंट ऑफ ईथर जमा करेंगे, ठीक है, किसके लिए यार, जो भी उनको कॉज है, जिस चीज़ का भी, जिस चीज़ के लिए भी ये क्राउड फंडिंग ऑर्गेनाइज करी है इन लोगों ने, क्राउड फंडिंग करी है, ठीक है। ये लोग ना पैसे जमा कर रहे हैं, कुछ ना डोनेशन कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या होगा, इन्होंने डोनेशन कर दी, ठीक है। अब क्या होगा, जो इसका मैनेजर होगा जिसने ये क्राउड फंडिंग अरेंज करी है, ठीक है, मैनेजर होगा ना, ये मैनेजर क्या करेगा ना, इनसे ना हमेशा इसे कंसेंस लेनी पड़ेगी, करेगी, ठीक है। इस तरह का स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाएंगे या जो लोग हैं डोनर हैं, ये डोनर्स हैं, अगर 51% से ज़्यादा लोग अगर 50% से ज़्यादा लोग अगर कहते हैं, यानी कि 51% लोगों की रजामंदी होनी चाहिए कि जो आपने पैसा दिया है क्या इस पैसे को इस कॉज के लिए मैं यूज़ कर सकता हूँ। अगर ये 51% लोग कहते हैं कि जी बिल्कुल कर सकते हो, तभी ये पैसा यूज़ होगा, ठीक है। तो यार हर बार उसको क्या लेना पड़ेगा, इन लोगों से कंसेंस लेना पड़ेगा कि यार क्या ये यूज़ कर सकते हैं इस काम के लिए। तो यार हम लोगों को पता रहेगा कि जो हमने पैसा डोनेट करा है ये सही काम में यूज़ हो भी रहा है या नहीं हो पा रहा है। तो ये कितनी सेट चीज़ है, मतलब ये किससे बना सकते हैं हम, सिंपल Solidity का यूज़ करके स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से, ठीक है। तो इतनी बेहतरीन चीज़, ट्रस्ट का कोई इशू ही नहीं है, ठीक है। हम ये सोचेंगे ही नहीं कि यार जो हमने पैसा जमा किया है क्या गलत जगह तो नहीं जा रहा है ये, ठीक है। चलिए ये भी हो गया, हमने ये भी देख लिया। ब्लाइंड ऑक्शन, ब्लाइंड ऑक्शन क्या होता है, ब्लाइंड ऑक्शन थोड़ा बता देता हूँ मैं। एक सर्टेन टाइम के लिए, सर्टेन टाइम के लिए बिडिंग ओपन होती है, ठीक है, बिडिंग ओपन होती है। इस बिडिंग के अंदर ना ये नहीं बताया जाता कि किसने कितने की बिड लगाई है, ठीक है। कोई भी आइटम होगा, लेट से कोई भी आइटम, इसके ऊपर बिडिंग चालू है, ठीक है, ये आइटम ऑक्शन में आया है, ठीक है। यहाँ पे सर्टेन टाइम दिया जाएगा, इसके अंदर दिया जाएगा कि कौन जितनी ज़्यादा बोली लगा देगा, जौन जितनी ज़्यादा, जो भी जितनी ज़्यादा बोली लगाएगा ये आइटम उसका, ठीक है। तो ये भी हम अचीव कर सकते हैं किससे, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से, ठीक है। ये भी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से अचीव, और किसी की प्राइवेसी भी नहीं खुलेगी यार, यहाँ पे प्राइवेसी भी नहीं खुलेगी, ठीक है। प्राइवेट प्राइवेसी पता ही नहीं चलेगा, कैसे नहीं पता चलेगा कि एक अकाउंट के एड्रेस से आप कितना कुछ भी पता लगा लेंगे, ठीक है। और इसको भी हम प्राइवेट कर सकते हैं, ठीक है। इसको भी, इसको भी ना क्रिप्टोग्राफी का यूज़ करके इसको भी और ज़्यादा सिक्योर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये किसकी वजह से होगा, ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की मदद से होगा, बहुत ही सिक्योर चीज़, बहुत ही सिक्योर तरीके से, ठीक है। चलिए जी, और देखिए और क्या है, मल्टी सिग्नेचर वॉलेट। लेट से एक कंपनी है, ठीक है, एक कंपनी है या फिर गवर्नमेंट ही है, सपोज गवर्नमेंट है, वो ना किसी चीज़ के लिए डिक्लेयर करती है फंड, ठीक है, किसी भी चीज़ के लिए फंड डिक्लेयर करती है। अब उसमें हो जाता है करप्शन, ठीक है, करप्शन यार होना आम बात है, ठीक है। वो क्या कह देते हैं कि इनकी गलती है, इनकी गलती है, इनकी गलती है, इस तरह की बातें कर देते हैं। लेकिन हम इस तरह का गवर्नमेंट का जो फंड है उसको, उसको ना इस तरह के हम कॉन्ट्रैक्ट में डालेंगे, ठीक है, इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट डालेंगे, एक इस तरह कॉन्ट्रैक्ट बनाएंगे कि इस कॉन्ट्रैक्ट में ना इतने इतने लोगों के सिग्नेचर होने चाहिए तभी फंड ट्रांसफर होंगे, ठीक है, इतने इतने लोगों के सिग्नेचर होने चाहिए तभी फंड ट्रांसफर होंगे। तो अब सोचिए इस बात को कि अब ये लोग तो कह ही नहीं पाएंगे ना, ये जिन जितने भी लोग जितने भी लोगों का सिग्नेचर यहाँ पे अलाउ है, ठीक है, अगर वो उसमें से एक भी इंसान सिग्नेचर नहीं करेगा, ठीक है, वो इसको मतलब वेरीफाई नहीं करेगा, ठीक है जी इस चीज़ के लिए ट्रांजेक्शन अप्रूव करता हूँ, तब तक ट्रांजेक्शन होगी नहीं, और जैसे ही वो अप्रूव करेगा तो ट्रांजेक्शन होगी। और अगर करप्शन हुआ तो किसको पकड़ना है आप जानते हैं, ठीक है। तो यार करप्शन होगा भी नहीं, वो भी सोचेंगे कि यार अगर करप्शन में पकड़े गए इस डर की वजह से करप्शन करेंगे ही नहीं, क्योंकि क्या है ना हमें पता है कि इन्हीं लोगों के सिग्नेचर चाहिए होते हैं तभी जाके आगे बात बढ़ती है, ठीक है, तभी जाके डिक्लेयर होंगे फंड किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है। तो यार कितना सिक्योर हो जाएगा, कितना सिक्योर हो जाएगा, करप्शन कितना डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो यार जो हमारा हार्ड एंड मनी है जो हम टैक्स की फॉर्म में देते हैं, ठीक है, वो सेव होगा, कितनी ज़्यादा डेवलपमेंट होगी, सिर्फ किस चीज़ की वजह से हो रहा है ये सब कुछ, एक यार स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की वजह से हो रहा है, ये सब कुछ हम अचीव कर सकते हैं स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से, ठीक है, dapps से, ठीक है। और ये बनते किसकी मदद से हैं, Solidity की मदद से।
Solidity की मदद से बनते हैं। तो अभी आप समझ रहे हैं solidity सीखना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। फिर आने वाले टाइम में ना जिस तरह से पाइथन ने ग्रोथ दिखाई है, पाइथन हर जगह घुस गया यार, डेवलपमेंट में, वेब डेवलपमेंट में, हर जगह यार, हर जगह आ चुका है पाइथन, ठीक है। पाइथन हर जगह यूज़ हो चुका है। इसी तरह से ना solidity भी हर जगह आएगी, ठीक है। जिस तरह से यार इसमें डेवलपमेंट हो रही है ना यार, हर जगह यूज़ होगी, ठीक है। ये भी तो यार जो इस लैंग्वेज को सीख रहा है ना यार, तो आपके लिए यार पहले से कॉन्ग्रेचुलेशन यार आपको, ठीक है। चलिए नीचे मैंने कुछ और बात लिख रखी है आपके लिए, ठीक है। ये प्री रिक्विजिट है, ठीक है। प्री रिक्विजिट किसके लिए हैं? Solidity शुरू करने से पहले सीखने के लिए अगर आप चाहते हैं स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाना या फिर dapps बनाना, ठीक है, तो यार आपको ना ये चीज़ आनी ज़रूरी है, Blockchain, Ethereum या फिर कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है। और ऐसा नहीं है, ठीक है, अब आप तो समझ चुके होंगे यार, पावर तो आप समझ चुके होंगे ना कितनी ज़्यादा है डिसेंट्रलाइज ऐप और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की, जो कि बनते हैं solidity की मदद से। और ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ voting, crowd funding, blind auction या मल्टी सिग्नेचर वॉलेट सिर्फ यही बना सकते हैं हम, नहीं, ऐसा नहीं है। जहाँ भी ट्रस्ट इशू है, ठीक है, उसको रिजॉल्व कर सकते हैं आप स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बना के। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाइए, solidity की मदद से Ethereum पे डिप्लॉय करिए, ठीक है, वो हो गया इशू आपका रिजॉल्व, सिंपल, ठीक है। और जैसे कि हमारे पास एप्लीकेशंस हैं किस तरह की है, जैसे कि यूट्यूब है। यूट्यूब क्या करता है यार, हमें ना अलग तरह के ऐड दिखा के हमें टाइम खराब करता है, ठीक है, अलग अलग रिकमेंडेशन देके जो कि नीडेड भी नहीं है, ठीक है, टाइम खराब करता है व्यूज़ के लिए अपने, ठीक है, मैनिपुलेट करता है हमारे माइंड को। तो यार इसका ऑल्टरनेटिव ऑलरेडी प्रेजेंट है डी ट्यूब से, डी ट्यूब नाम से इसका ऑल्टरनेटिव ऑलरेडी प्रेजेंट है। ये क्या है, डिसेंट्रलाइज ऐप है, किस तरह बनाई गई है, solidity का यूज़ करके बनाई गई है, Ethereum पे ये भी डिप्लॉय है, ठीक है। तो इस तरह की एप्लीकेशन जिन पे यार हमें भरोसा नहीं कि हमारा डाटा सेल करती है वगैरह वगैरह, ठीक है, इस तरह की बातें, वहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, डी ऐप बना सकते हैं, dapps बना सकते हैं, ठीक है। सिक्योरिटी की वजह से लोग इस ऐप को यूज़ करना भी चाहेंगे, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं, आप हर चीज़ को जो ऑलरेडी प्रेजेंट है, ऑलरेडी ऐप्स प्रेजेंट है, उन सबको आप डिसेंट्रलाइज कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी एक अथॉरिटी के पास पूरी ओनरशिप नहीं होगी उसकी, ठीक है। तो अब आप समझ चुके हैं, आपकी आंखों में चमक आ गई है। तो यार इस बात को आप सीरियसली लेंगे कि Blockchain के बारे में जानना पढ़ना ज़रूरी है solidity स्टार्ट करने से पहले Ethereum के बारे में जानना पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। कहाँ से पढ़ेंगे, कहाँ से जानेंगे, यार हमने ऑलरेडी Blockchain और Ethereum के बारे में सारी बातें कवर कर रखी हैं। अब आपको ऐसा लगना नहीं चाहिए कि यार मैं आपको सिर्फ व्यूज़ के लिए कह रहा हूँ कि यार हमारी वीडियोस को देख लीजिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको समझना है बातों को अच्छे से तो यार आपको ये जानना ज़रूरी है, तभी सारी आपकी बातें क्लियर हो पाएंगी, ठीक है। वरना ये आप समझ नहीं पाएंगे कि अथॉरिटी एक अथॉरिटी नहीं है, डिसेंट्रलाइज क्या है, ये सब चीज़ें आप समझ नहीं पाएंगे। मेरी बातें बोल तो दूंगा लेकिन आपको पकड़ने में, समझने में दिक्कत आएंगी, ठीक है। और तीसरी चीज़ क्या है, कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, जावा, ठीक है, सी प्लस प्लस, ठीक है, जावा स्क्रिप्ट, पाइथन, कोई भी लैंग्वेज चल जाएगी यार, कैसे भी सी, किसी भी तरह की लैंग्वेज होगी ना अगर आपको आती है तो solidity आपके लिए काफ़ी ईजी होने वाली है। लेकिन, लेकिन यार मैंने इस बात का पूरा ध्यान रखा है कि यार किसी इंसान की पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज solidity ही बनने जा रही है, ठीक है। अगर कोई इंसान पहली लैंग्वेज ही अपनी solidity को चूज़ कर रहा है, ठीक है, तो यार उसे ऐसा नहीं लगना चाहिए इस कोर्स के दौरान कि कुछ बातें समझ में नहीं आ रही है, क्या बातें हो रही है, ठीक है। और कोई ऐसा इंसान भी है जिसने यार इससे पहले एक दो तीन चार कितनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कर रखी है, ठीक है, तो वो इंसान भी बोर नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो इंसान भी बोर नहीं होना चाहिए कि यार कैसा बकवास कोर्स है कि यार इतनी छोटी चीज़ बताने के लिए नहीं। इस कोर्स को तैयारी इस तरह करा गया है। और solidity के अंदर ना यार ऐसा नहीं है, solidity एक और बात बताता हूँ, solidity ऐसा नहीं कि जो बाकी अब तक की हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जैसे कि सी प्लस प्लस, पाइथन, जावास्क्रिप्ट, इनकी तरह काम नहीं करता यार, इनसे हटके काम करता है, ठीक है। तो जो हटके काम करता है ना वो सीखने के लिए आपको यार ये हर एक वीडियोस को देखना पड़ेगा। और बोर तो आप होने नहीं वाले इस कोर्स के दौरान, ठीक है, बोर आप होने नहीं वाले, ऐसा लगेगा नहीं आपको कि टाइम वेस्ट हो रहा है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं लगने वाला। और जो नया बंदा है उसको भी ये लगेगा नहीं कि कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही, हर चीज़ अच्छे से समझ में आने वाली है, हर चीज़ को डिटेल में एक्सप्लेन करा जाएगा। इसकी मदद से क्या होगा यार, आपको जब स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बना के दिया जाएगा तो आप फुर्ती से एकदम बिना किसी दिक्कत के एकदम बना सकते हैं, ठीक है, बिना किसी प्रॉब्लम के। चलिए यार, तो इस वीडियो के अंदर इतना ही था। अगली वीडियो हम करेंगे कोर्स का ओवरव्यू। मैं आपको कोर्स का ओवरव्यू दूंगा यार, किस तरह हम कोर्स में क्या क्या बातें लिखेंगे। ऐसी बात नहीं कि जो आपको अगली वीडियो में बताऊंगा ये पत्थर की लकीर होगी, सारी की सारी वीडियो इसी फॉर्म में आएंगी, नहीं, लेकिन पर ये पता चल जाएगा आपको, ये पता चल जाएगा कि हाँ जी ये स्ट्रक्चर है, इस तरह से फॉलो होने वाली है, इस तरह से वीडियो आने वाली है, ठीक है, यही चीज़ें हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही था, तब तक के लिए बाय बाय।